नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Suresh Parihar आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आज CBT therapy for anxiety के इस सेशन फोर में। साथियों, आज हम इस सेशन के द्वारा जो OCD की समस्या रहती है और phobia की समस्या है, इसके ऊपर ये विशेष सेशन रहेगा कि हम OCD एक ऐसी समस्या जिसमें दिमाग के अंदर बार-बार विचार चलते हैं, भले वो गंदगी से संबंधित हो कि चीज़ें साफ नहीं हैं, गंदा है, मैंने जहां हाथ लगा लिया वहां पर मुझे कीटाणु जर्म्स जो है मेरे हाथों के चिपक गए हैं, या फिर आपको ऐसा लगे कि मैंने लॉक ढंग से बंद नहीं किया है, या फिर छोटी-छोटी बातों से परेशानी होते रहे। घर के अंदर चीज़ें ऐसे रखो, इस प्रकार से रखो, जूते यहाँ पर रखो, टेढ़े क्यों हो गए, सीधे ही होने चाहिए। चलते वक्त काउंट करने लग जाता है एक इंसान कि अगर सम संख्या हुई, यानी कि ओड और इवन में से वो एक को सही मानने लग जाता है, एक को गलत मानने लग, ऐसे बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं। और phobia में विभिन्न प्रकार की चीज़ें हैं जिनसे नॉर्मली इंसान नहीं डरता, लेकिन वो इंसान बहुत ज़्यादा डरने लग जाता है। जैसे कि बस के अंदर चढ़ने से वो बहुत ज़्यादा डरता है कि कहीं बस के अंदर अगर मैं चढ़ा और बस का गेट अगर वापस खुला नहीं तो क्या। क्लोज स्पेस से वो डरने लग जाता है, हाइट से वो डरने लग जाता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें जिनसे डर लगता है, इनका किस प्रकार से CBT से समाधान हो सकता है। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये समझने की आवश्यकता है कि CBT therapy इन बीमारियों में काम कैसे करती है। आप अगर इन बीमारियों को बहुत अच्छे से समझो तो इसके अंदर कहीं न कहीं एक गलत बिलीफ, नेगेटिव बिलीफ, नेगेटिव धारणा बैठी होती है और वो विचार पैदा कर रही होती है। वो दिमाग के अंदर नेगेटिव विचार, बार-बार विचार पैदा होते हैं और वो विचार आपके कंट्रोल से बाहर हो जाते हैं। उन विचारों की वजह से आपको डर लगता है, उन विचारों की वजह से आपको टेंशन होती है, बेचैनी होती है और आप फिर ढंग से अपना काम नहीं कर पाते, आपका दैनिक जीवन जो है वो ढंग से नहीं चल पाता। हमें इसके अंदर क्या करना है कि वो विचार बहुत ज़्यादा पैदा होने लग गए हैं और गलत विचार पैदा होने लग गए हैं। आप इसको समझने के हिसाब से समझ सकते हो कि नॉर्मली हमारी जो चेस्ट है उसके अंदर हल्के फुल्के धूल मिट्टी जाती रहती है और हमारा जो सिस्टम है चेस्ट का वो उसके प्रति रिएक्शन नहीं करता, लेकिन जिसको एलर्जी होती है उसको थोड़ी सी भी अगर धूल मिट्टी जाए तो बहुत तेज रिएक्शन होने लग जाती है, खांसी आने लग जाती है, सांस फूल जाता है। दोस्तों, वैसे ही अगर किसी को OCD की समस्या है, माइंड के अंदर विचारों की एक प्रकार से एलर्जी है कि थोड़ा सा भी गंदा हुआ उसको बहुत ज़्यादा गंदा लगेगा, उसको बेचैनी हो जाएगी, उसको साफ करना ही पड़ेगा, फिर जाकर उसको आराम मिलेगा।
तो ये एक प्रकार से माइंड की एलर्जी है। अब हमें एंटी एलर्जिक एक्टिविटी करनी है, एक टेक्निक अपनानी है और उसका क्या नाम है? उसका नाम है ERP therapy, expose and response prevention. लेकिन मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से समझाने के हिसाब से expose and mindfully response prevention ये बोलता हूं। इसके अंदर एक माइंडफुली शब्द आया है और आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले इसके बीच में स्टार्ट करने से पहले एक बीआरटी थेरेपी करनी है। बीआरटी के द्वारा अपने आप को, अपनी बॉडी को, अपने माइंड को रिलैक्स करना है। इसकी पूरी डिटेल मैं आपको अगले सेशन में, पाँच नंबर सेशन में देने वाला हूँ। वो बीआरटी थेरेपी करके एकदम रिलैक्स करके आपको एक्सपोज करना है, यानी कि जिस चीज़ से आपको एलर्जी है, आपको अगर गंदगी से एलर्जी है, OCD की समस्या है, तो आपको थोड़ी सी गंदगी के विचार शुरुआत में दिमाग में लेके आने हैं, फोटो दिमाग में लेके आनी है और उसके बाद में थोड़ी सी गंदगी के अंदर आपके हाथों को या फिर उसके अंदर रखना है। ज़्यादा गंदगी ना हो, बिल्कुल हल्की सी हो जिसको आप झेल पाओ। और इस इस लेवल को धीरे धीरे बढ़ाते रहना है। थोड़ी सी और ज़्यादा गंदगी के अंदर आप लेके गए, फिर आप जिनसे आपको बहुत ज़्यादा समस्या होती है उनके अंदर आप लेके गए। वैसे ही आपको अगर फोबिया की समस्या है, मान लो हाइट से फोबिया है, तो सबसे पहले आपको सोचना है कि मैं हाइट पर जा रहा हूँ, फर्स्ट फ्लोर पर मैं पहुँच गया, और बीआरटी थेरेपी का यूज करना है, ब्रीदिंग एंड रिलैक्सेशन टेक्निक, और फिर हाइट पर जाना है। और ऐसा करते करते आपका जो स्तर है उसके प्रति एलर्जी का जो स्तर है, माइंड के विचार पैदा होने का जो स्तर है, वो धीरे धीरे आपके कंट्रोल में आने लग जाएगा। और इस इसी को बोला है mindfulness expose and mindfully response prevention, कि जो रेस्पॉन्स है वो आपके माइंड के हिसाब से कंट्रोल में आने लग जाएगा। तो दोस्तों इस पूरी टेक्निक को आप बहुत ही अच्छे से आजमाएं, इसको आप उपयोग में लेवें। और CBT THERAPY का ये एक कोर सिद्धांत है, मूल सिद्धांत है कि आपको एक्सपोज करना है और फिर जो रेस्पॉन्स, जो नॉर्मली जो रेस्पॉन्स आता था, जो एलर्जी का रेस्पॉन्स आता था, जो आपके बेचैनी का रेस्पॉन्स आता था, जो आपके डर का रेस्पॉन्स आता था, उसको आप माइंड के द्वारा माइंडफुली कंट्रोल कर लें। तो ये ERP टेक्निक का इस्तेमाल करें और अपने आप को OCD और जो फोबिया है इसकी समस्या से बचा लें, इससे आपको कंट्रोल में कर लें। हल्के केस के अंदर बहुत ही शानदार रिजल्ट रहता है इसका और आप इसका ज़रूर उपयोग करें। दोस्तों अगर आपको CBT THERAPY पूरा कोर्स चाहिए तो वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप ज़रूर विजिट करें और वहाँ से आप ले सकते हैं। आप हमारी वीडियो को लाइक करके अगर आपको अच्छी लगी, आपको फ़ायदा मिला तो हम तक ये रेस्पॉन्स पहुंचा सकते हैं। आपकी बातों को, समस्याओं को हम तक कमेंट के द्वारा पहुंचाएं। इस वीडियो को सभी के साथ में शेयर करें। यूट्यूब के चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन भी दबा के रखना है। फेसबुक पर देख रहे हो, फेसबुक पेज को लाइक करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।